पीनट बटर बहुत ही कॉमन है ये जिम गोर्स में क्योंकि ये काफी टेस्टी और सेम टाइम हिल्दी भी होता है मार्केट में बहुत सारे पीनट बटर मिलते हैं जहां एक्ष्टर सुगर आड़ेड होता है along with emilicifier and stabilizer जो की food की structure and mixability के लिए एड़ किया जाता है जबकि ये सब बिना यूज किये ही हम घर पे बहुत ही आसानी से और सस्ते में टेस्टी पीनट बटर बना पाएंगे आईए जानते हैं कैसे पहले हमें लेना है पीनर्स यहां पे मैं सारे पीनर्स को अच्छी तरह से रोष्ट कर दिया हूँ और फिर mixer में ट्रांसफर कर दी अच्छे से ब्लेंड करने के लिए कुछी सेकंड्स ब्लेंड के बाद सारे पीनर्स पाउडर हो जाएंगे इसके बाद हम एड़ करेंगे पिंच अप सॉल्ट सिर्फ टेस्ट के लिए हमें फिर से मिक्सी में इसे गुमाना पड़ेगा जब तक यह हलका सा एक पेश्ट के तरह ना बन जाए मुझे थोड़ा मीठा पीनट बटर पसंद है इसलिए मैंने यहाँ पे एक स्पून हनी आड़ किया है बाकी यह ओप्सनल है और एक बार मिक्सर में घुमाने के बाद पीनट बटर तैयार हो जाता है जिने क्रंची पीनट बटर पसंद है उनके लिए यह सही है और जिने क्रीमी पीनट बटर पसंद है मेरे तरह उन्हें और एक बार बस घुमाना पड़ेगा मिक्सर में अब ही हमारा टेस्टी क्रीमी पीनट बटर तैयार हो चुका है आप देख सकते हैं कितना स्मूथ और क्रीमी बनाई यह अब इस सारे पीनट बटर को हम एक छोटे से बाल में ट्रांसफर कर देंगे अब नाओ दो पीनट बटर इस रेडी टू सर्फ अपल को पीनट बटर में डीप करके खाने का स्वादी कुछा लगया अपल और पीनट बटर बहुत ही बढ़िया स्नाइक है अगर आप भूम रहे हैं कि हेल्डी स्नाइक क्या चाट पड़ा है उससे अच्छा है कि आप अपल और पीनट बटर खाईए और ट्रस्ट में इसका टेस्ट बहुत ही आसम है आप खाओगे तभी यांपाओगे